नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों आज हम लोग प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं Bihar daroga Mains का प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री। इससे पहले दोस्तों हम दो प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो हम कर रहे हैं यह आपको एडुटेरिया का एडुटेरिया का वॉल्यूम वन बुक से हम लोग प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, इसे सब्सक्राइब कर लें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप पूरा वीडियो को देखिएगा, क्योंकि जो क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इससे पहले दोस्तों हम Bihar daroga SI mains Vidyasagar Rahman sir के बुक से आपको पंद्रह प्रैक्टिस सेट और एडिटोरिया का वॉल्यूम टू जो है Bihar daroga एसआई मेंस, उससे हम अठारह प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं और आपको पांच हिंदी का भी प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा आपका, हम पाँच सेकंड के लिए पाँच सेकंड का समय दे रहे हैं एक क्वेश्चन के लिए, आप कोशिश कीजिए बनाने का और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपका स्कोर कितना आ रहा है। तो एक क्वेश्चन आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा कि संघ राज्य क्षेत्र पुदुचेरी की सीमा किसके साथ नहीं लगती है। एक का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कर्नाटक के साथ आपका पुदुचेरी की सीमा नहीं लगती है। पुदुचेरी केंद्र शासित प्रदेश की सीमा माहे क्षेत्र के द्वारा केरल से और पुदुचेरी एवं कराईकल द्वारा तमिलनाडु से और यमन क्षेत्र के द्वारा आंध्र प्रदेश से साझा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, करा के झीलों के अध्ययन को कहते हैं। दो का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लिम लिम्रोलॉजी जो है, लिम्रोलॉजी झीलों के अध्ययन को लिम्रोलॉजी कहते हैं और लिम्रोलॉजी को सरोविज्ञान भी कहा जाता है और इसके अंतर्गत झील, तालाब और नदियों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, तीन में कर आपको कि माजुली संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, किस राज्य में स्थित है। तीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह असम राज्य में स्थित है और यह ब्रह्मपुत्र नदी पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चार मैं आपको कह रहा है कि भारत में पीली क्रांति का संबंध है। चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, माफ कीजिएगा, चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तिलहन के उत्पादन के साथ आपको भारत में पीली पीली क्रांति का संबंध है। उसके बाद आपको नीली क्रांति आता है, नीली क्रांति का संबंध मछली उत्पादन से है और श्वेत क्रांति का संबंध आपको दूध उत्पादन से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको कह रहा है कि नुमालीगढ़ तेल परिसर नुमालीगढ़ तेल परिष्करणशाला किस राज्य में स्थापित है? फाइव का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह असम राज्य में आपको स्थापित है। और भारत में पहली तेल परि परिष्करणशाला जो कि डिगबोई में है और यह असम में स्थापित की गई है। इसके अतिरिक्त आपको बोगई गांव रिफाइनरी, गुवाहाटी रिफाइनरी एवं नुमालीगढ़ रिफाइनरी भी असम राज्य में स्थापित है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको कह रहा है कि भारत में सबसे पुरानी नदी घाटी परियोजना है। छः का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दामोदर घाटी नदी परियोजना जो है आपका भारत में सबसे पुरानी नदी घाटी परियोजना है और इसकी स्थापना सात जुलाई 1948 को दामोदर घाटी अधिनियम के अंतर्गत की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री है। सात का राइट आंसर हो जाएगा option number A, Perambur Chennai में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, भारत की जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि दर किस दशक में दर्ज की गई थी? इसका राइट आंसर करना है। आठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1911 से 1921 के दशक में आपको भारत में जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि दर दर्ज की गई थी और इस दौरान माइनस जीरो दशमलव थ्री वन परसेंट माइनस जीरो दशमलव थ्री वन परसेंट की गिरावट हुई थी और 1921 को जनसंख्या महाविभाजक वर्ष भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से किस पर्वतीय स्थल के नाम का अर्थ वज्रपात स्थल है? नाइन का राइट आंसर हो जाएगा option number D, Darjeeling. Darjeeling को अधिक मात्रा में वर्षा एवं तूफान के कारण वज्रपात स्थल के नाम से जाना जाता है और दार्जिलिंग तिब्बती भाषा के दोर्जे और लिंग यानी कि दोर्जे मतलब वज्रपात और लिंग मतलब स्थल से बना है और यह पश्चिम बंगाल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दस में आपको कह रहा है कि वायुमंडल में जिस ओजोन छिद्र का पता लगाया गया है वह कहाँ स्थित है? दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वह अंटार्कटिका के वह अंटार्कटिका के ऊपर स्थित है। ओजोन जो है आपको समताप में उपस्थित होती है और ओजोन के कारण पराबैंगनी किरणें पृथ्वी की सतह तक नहीं पहुंच पाती है और ओजोन का सबसे अधिक ह्रास होने का पता अंटार्कटिका के ऊपर पता चलता है और समताप मंडल में ओजोन का सांद्रण का ह्रास ओजोन छिद्र कहलाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं।
पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व किस मंडल में होता है? ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्षोभ मंडल में। क्षोभ मंडल वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व जो है वह क्षोभ मंडल में पाया जाता है और इसमें मौसमी घटनाएं घटित होती है और वायुमंडल को मुख्यतः पाँच सन पाँच सन स्तर में विभाजित किया गया है, जिसमें आपको क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बहिर्मंडल हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं बारह नंबर में आपको कह रहा है कि आई सोनेप शब्द घोतक है। बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, समान मेघाच्छादन के लिए आपको आइसोनेप शब्द घोतक है। नेक्स्ट देख लेते हैं तेरह में आपको कह रहा है कि राष्ट्रीय एटलस एवं त्वगत मान मानचित्रण संगठन कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय एटलस एवं त्वगत मानचित्रण संगठन कहाँ स्थित है? तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह कोलकाता में आपको स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, ओजोन परत के संरक्षण का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सोलह सितंबर को प्रतिवर्ष ओजोन परत संरक्षण दिवस के रूप में मनाया जाता है। ओजोन परत में सबसे बड़ा छिद्र अंटार्कटिका के ऊपर है और इसके संरक्षण के लिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सतासी में तथा वियना सम्मेलन उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आपको कह रहा है कि जल निर्गम छिद्र किस प्रकार की स्थलाकृतियों में पाए जाते हैं। पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह चूना क्षेत्र में पाए जाते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं सोलह में कह रहा है आपको कि मुरलेन नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है। सोलह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह मिजोरम राज्य में स्थित है। मिजोरम में आपको दो राष्ट्रीय पार्क स्थित है, एक आपको मुरलेन और एक हो जाएगा Thanpui blue mountain, Thanpui blue mountain. Next देख लेते हैं सत्रह में आपको कह रहा है कि आपातकाल के दौरान कुछ मूल अधिकारों का स्थगन राष्ट्रपति के द्वारा कर दिया जाता है। यह व्यवस्था भारतीय संविधान में किस देश के संविधान से प्रेरित है? सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह जर्मनी के संविधान से प्रेरित है। राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा के पश्चात अनुच्छेद 19 में वर्णित मूल अधिकार स्वतः ही निलंबित हो जाता है और अनुच्छेद तीन सौ अंठावन के अंतर्गत तथा अनुच्छेद तीन सौ अंठावन के अंतर्गत अनुच्छेद 20 अनुच्छेद 21 में वर्णित मूल अधिकार को छोड़कर अन्य मूल अधिकारों के निलंबन के लिए राष्ट्रपति आदेश जारी करता है और अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के अंतर्गत आपको आपातकाल के दौरान मूल अधिकारों के स्थगन का प्रावधान भारतीय संविधान में जर्मनी के संविधान से प्रेरित है। नेक्स्ट देख लेते हैं और ऑप्शन देख लेते हैं, आपको ऑप्शन बी में अमेरिका दे रहा है, अमेरिका के संविधान से मूल अधिकार लिया गया है और आपको जापान के संविधान से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, उसके बाद ब्रिटेन के संविधान से संसदीय शासन प्रणाली। नेक्स्ट देख लेते हैं, अठारह में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है। अठारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, धर्मनिरपेक्षता का पालन करना आपका मौलिक कर्तव्य नहीं है। सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया और वर्तमान में ग्यारह मौलिक कर्तव्य है जिसमें धर्मनिरपेक्षता का पालन करना शामिल नहीं है। और अनुच्छेद इक्यावन के इक्यावन के क में आपको मौलिक कर्तव्य को रखा गया है और संविधान के भाग भाग चार के क में आपको मौलिक कर्तव्य को रखा गया है और यह रूस के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। उन्नीस में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस एक्ट के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को सर्वप्रथम ब्रिटिश संसद के अधीन लाया गया। उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा option number A, regulating act सत्रह सौ तिहत्तर के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को ब्रिटिश संसद के अधीन लाया गया और इस अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश सरकार का कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के माध्यम से कंपनी पर नियंत्रण सशक्त हो गया और इसे भारत में इसके राजस्व, नागरिक और सैन्य मामले की जानकारी ब्रिटिश सरकार को देना आवश्यक कर दिया गया। नेक्स्ट देख लेते हैं, क्वेश्चन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बीस। बीस में कह रहा है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा मतदान की उम्र इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष की गई। बीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में जो हुआ था, इसके द्वारा मतदान की उम्र इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इक्कीस में कह रहा है कि किसी वयस्क व्यक्ति को जिसका नाम मतदाता सूची में है उसे मत देने का अधिकार या संविधान के किस अनुच्छेद से उसे प्राप्त होता है। इक्कीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद तीन सौ छब्बीस। तीन सौ छब्बीस किसी व्यक्ति को मत देने का अधिकार प्रदान करता है और जिसका नाम मतदाता सूची में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बाईस, निम्नलिखित में से किसने भारतीय संविधान की प्रस्तावना को संविधान का कुंजी या नोट कहा था? बाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अर्नेस्ट बार्कर। अर्नेस्ट बार्कर राजनीतिक विज्ञान के प्रोफेसर थे जिन्होंने भारतीय संविधान के प्रस्तावना को संविधान की कुंजी नोट कहा था। नेक्स्ट देख लेते हैं। तेईस, निम्नलिखित में से किसने प्रारूप समिति के सामने प्रस्तावना प्रस्तुत की? तेईस का राइट आंसर हो जाएगा option number A, Jawaharlal Nehru. Next देख लेते हैं।
24, भारत के किसी राज्य में अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन सामान्यतः अधिकतम कितनी अवधि के काल के लिए लगाया जा सकता है? 24 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 3 वर्ष के लिए। राष्ट्रपति शासन किसी राज्य में अनुच्छेद 356 के तहत लाया जाता है और राष्ट्रपति शासन घोषणा के यदि संसद के दोनों सदन साधारण बहुमत से अलग-अलग 60 दिनों के भीतर अनुमोदन कर दे तो राष्ट्रपति शासन की घोषणा 6 माह के लिए आगे बढ़ जाती है और इसी प्रक्रिया में इसे दूसरी बार आगे बढ़ाया जा सकता है, लेकिन इसे 1 वर्ष से अधिक समय के लिए तभी बढ़ाया जा सकता है जब दो शर्तें पूरी हो। पहला, आपका राष्ट्रीय आपात की घोषणा लागू हो और भारत का चुनाव आयोग यह प्रमाणित कर दे कि चुनाव करवाना संभव नहीं है, लेकिन राष्ट्रपति शासन की अधिकतम अवधि 3 वर्ष होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाएगा 25, किसी राज्य की विधान परिषद में राज्यपाल द्वारा कितने सदस्यों को नामित किया जाता है? 25 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कुल सदस्य का 1/6 सदस्यों को नामित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 26, कोई राजनीतिक दल को क्षेत्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त करने के लिए 26 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, किसी एक राज्य में कुल वैध मत का 6% प्राप्त करना होगा। भारत में बहुदलीय राजनीतिक व्यवस्था है और चुनाव आयोग किसी राजनीतिक दल को उसी स्थिति के आधार पर राष्ट्रीय पार्टी, राज्य स्तरीय पार्टी और क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा देती है। क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त करने के लिए किसी राजनीतिक दल को किसी एक राज्य में कुछ वैध मत का 6% प्राप्त करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 27, संवेग का मात्रक आपको बताना है। 27 का राइट आंसर हो जाएगा option number B, kilogram metre प्रति सेकंड आपको संवेग का मात्रक हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, सूची 1 को सूची 2 से मिलान करना है। 28 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि फायदोमीटर से समुद्र की गहराई को नाप, नापने वाला यंत्र है फायदोमीटर। उसके बाद आपको फ्लक्स मीटर जो है वह चुंबकीय प्रवाह मापने वाला यंत्र है। उसके बाद गैल्वेनोमीटर से हम लोग विभवांतर मापने वाला यंत्र गैल्वेनोमीटर है और गायरोस्कोप से घूर्णन गति मापने वाला यंत्र है। यानी कि 28 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं 29, मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है? 29 का राइट आंसर हो जाएगा option number B, cerebrum. Cerebrum मस्तिष्क के अग्रभाग को कहा जाता है और मस्तिष्क का यह सबसे बड़ा भाग है जो चिंतन का कार्य करता है। नेक्स्ट देख लेते हैं 30 में कह रहा है कि वॉशिंग मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करता है। 30 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अपकेंद्रण के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट देख लेते हैं थर्टी वन, पृष्ठ तनाव किसके कारण पैदा होता है? थर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अणुओं के बीच ससंजक बल के कारण आपको पृष्ठ तनाव पैदा होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, ऑक्सीजन का खोज किसने की? बत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा option number A, Joseph Priestley ने ऑक्सीजन की खोज सत्रह सौ चौहत्तर में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं थर्टी थ्री, माफ कीजिएगा, थर्टी थ्री में आपको कह रहा है कि निम्न में से कौन मिश्रण नहीं है। तैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आसुत जल जो है आपका मिश्रण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं चौंतीस में कह रहा है कि नाभिक की खोज किसने की? चौंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रदरफोर्ड ने नाभिक की खोज उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में की थी और प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन के द्वारा प्रोटॉन की खोज किया गया था और न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक के द्वारा न्यूट्रॉन की खोज किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में आपको कह रहा है कि अक्रिय गैसों के परमाणुओं का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसा होता है। अक्रिय गैसों के परमाणुओं का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसा होता है? थर्टी फाइव का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह अस्थाई होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं थर्टी सिक्स में कह रहा है कि प्राकृतिक गैस में कार्बन अणुओं की संख्या है। छत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा option number A, C one C four. Next question देख लेते हैं थर्टी सेवन में आपको कह रहा है कि निम्न में से कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है। सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि के जो है वो आपका सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं थर्टी एट में आपको कह रहा है कि वयस्कों में अतिसार का प्रमुख कारण क्या है। अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि नोरोवायरस। बच्चों में अतिसार का प्रमुख कारण, माफ कीजिएगा, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, आपको वयस्कों में पूछ रहा है ना, तो वयस्कों में अतिसार का प्रमुख कारण क्या है? तो बस वयस्कों में आपको नोरोवायरस, ये आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। लेकिन अगर आपको बच्चों में अतिसार का प्रमुख कारण पूछे तो ऑप्शन नंबर बी हो जा, ए हो जाएगा, यानी कि रोटा वायरस। रोटा वायरस जो है आपको बच्चों में अतिसार का प्रमुख कारण है और वयस्कों में आपका नोरो, नोरोवायरस, यानी कि अड़तीस का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं थर्टी नाइन, बर्फ का हिमांक एवं द्रवणांक कितना होता है? उनचालीस का राइट आंसर हो जाएगा option number A, zero degree centigrade पर आपका हिमांक के द्रवणांक है, जबकि जल का क्वथनांक जो होता है वह सौ डिग्री, सौ डिग्री पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सौ डिग्री है।
चालीस का राइट चालीस क्वेश्चन नंबर चालीस कह रहा है कि भारत के राष्ट्रीय पुष्प का वैज्ञानिक नाम क्या है? चालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि न्यूम्बेरो न्यूम्बेरो न्यूसीफेरा। न्यूम्बेरो न्यूसीफेरा जो है आपका भारत का राष्ट्रीय पुष्प कमल है, इसका आपका वैज्ञानिक नाम है। ये आपको इसके पहले जो 2017 में Bihar daroga Mains का एग्जाम हुआ था उसमें आपको ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, नीलम्बोरो न्यूसीफेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 में आपको कह रहा है कि डीएनए कहाँ पाया जाता है। 41 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इनमें से सभी में, यानी कि केंद्रक में, माइटोकॉन्ड्रिया में और हरित लवक, यानी कि सभी में आपको डीएनए पाया जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं 42, कवक एवं शैवाल के बीच सहजीवी संबंध को क्या कहते हैं? बयालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उसको हम लोग हलोटिज्म कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 43 में आपको कह रहा है कि भारत की किस नदी को जैविक मरुस्थल कहा जाता है? 43 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दामोदर नदी को। दामोदर नदी को अत्यधिक प्रदूषित एवं जीव जंतु कम होने के कारण जैविक मरुस्थल का दर्जा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 44, यूएनएफसीसीसी के कोप 26 का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? चौवालीस का राइट आंसर हो जाएगा option number C, Glasgow, Scotland. Next question देख लेते हैं 45, बछौर किस पशु की नई नस्ल है? 45 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह गाय की आपको नस्ल है बछौर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 46 में कह रहा है कि भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में निम्नलिखित में से किसे शामिल किया जाता है? 46 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, विदेशी कंपनियों के ऋण पत्र को आपको विदेशी मुद्रा भंडार में शामिल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 47 में कह रहा है कि निम्न में से किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन द्वारा मानव विकास रिपोर्ट का प्रकाशन किया जाता है? सैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि यूएनडीपी के द्वारा आपको मानव विकास रिपोर्ट का प्रकाशन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 48 में कह रहा है कि किस वर्ष भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था? 48 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ उनचास में। 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को आपको भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था और आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 49, निम्न में से कौन सा एक विदेशी प्रत्यक्ष निवेश में शामिल नहीं होगा?
49 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पोर्टफोलियो निवेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 50 में आपको कह रहा है कि रुपए की परिवर्तनीयता का क्या तात्पर्य है? रुपए की परिवर्तनीयता का क्या तात्पर्य है? 50 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रुपए को अन्य मुद्रा में परिवर्तित करने हेतु अनुमति। 50 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, इसे सब्सक्राइब अवश्य करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 51 में कह रहा है कि भारत में मुद्रा निर्गमन हेतु निम्न में से कौन सी प्रणाली अपनाई गई है? 51 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, न्यूनतम आरक्षित प्रणाली जो है आपको भारत में मुद्रा निर्गमन में न्यूनतम आरक्षित प्रणाली के आधार पर आरबीआई द्वारा किया जाता है और इसे उन्नीस सौ छप्पन में अनुपातिक कोष प्रणाली के स्थान पर अपनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 52 में आपको कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 52 में कह रहा है कि भुगतान संतुलन क्या है? बावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, किसी देश के सभी निवासियों का शेष विश्व के सभी आर्थिक व्यवहारों का विवरण, यानी कि किसी देश के सभी निवासियों का शेष जो है वह विश्व के सभी आर्थिक व्यवहारों का विवरण जो है वह भुगतान संतुलन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 53 में आपको कह रहा है कि बौद्ध धर्म से जुड़े तथ्यों में से असत्य की पहचान कीजिए। तिरपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बौद्ध धर्म में जाति प्रथा को महत्व दिया गया। बौद्ध धर्म में महात्मा बुद्ध ने जाति प्रथा की कठोर निंदा की है और सभी उपदेश पाली भाषा में दिए हैं और बौद्ध मत हेतु मध्यम मार्ग का उपदेश दे, देता है और बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति 35 वर्ष में हुआ था, यानी कि बौद्ध धर्म जाति प्रथा को महत्व दिया गया, यानी कि ऑप्शन सी जो है आपका सही हो जाएगा। तिरपन का राइट आंसर ऑप्शन जाति प्रथा की कठोर निंदा की है, यानी कि आपका ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा 53 का, यानी कि बौद्ध मत मुक्ति हेतु मध्यम मार्ग का उपदेश देता है, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। तिरपन का राइट राइट आंसर, अच्छा माफ कीजिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन में आपको असत्य कह रहा है, असत्य का पहचान करने के लिए कह रहा है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी ही हो जाएगा, क्योंकि बौद्ध धर्म में जाति प्रथा को महत्व दिया गया था, आपका गलत है। आपको बौद्ध मत मुक्ति हेतु मध्यम मार्ग का उपदेश दिया गया था, यहाँ पे हमने नहीं देखा था इसीलिए कंफ्यूजन हो गया, यानी कि यह असत्य है। और गौतम बुद्ध अपने 35 वर्ष में संबोधि की प्राप्ति की सही है और बौद्ध धर्म से जुड़े उपदेश पाली भाषा में दिए गए भी आपका सही है और बौद्ध धर्म मुक्ति हेतु मध्यम मार्ग का उपदेश देता है भी आपका सही है। नेक्स्ट देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 54 में आपको कह रहा है कि महात्मा बुद्ध की मुद्रा और प्रतीक संबंधी सूची वन और सूची टू में से असत्य जोड़ी की पहचान कीजिए। चौवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ध्यान मुद्रा जो ज्ञान की भाव भंगिमा दे रहा है यह आपका सही नहीं है। ध्यान मुद्रा आपको बुद्ध द्वारा संघ के नियमों के लिए समाधि और संकेंद्रण था, और अभय मुद्रा शांति, सुरक्षा, दयालुता, करुणा मुद्रा असुरी शक्तियों का नाश और धर्मचक्र मुद्रा प्रथम धर्मोपदेश, यह आपका तीनों सही है, लेकिन आपका बी में दे रहा है यह आपका असत्य जोड़ा है। नेक्स्ट देख लेते हैं 55 में आपको कह रहा है कि रामचरितमानस में सुंदर कांड के ठीक बाद कौन सा कांड आता है। 55 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लंका कांड। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 56 में कह रहा है कि डायमेकस बिंदुसार के दरबार में किस राजा द्वारा भेजा गया। 56 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एंटियोकस के द्वारा। सीरिया के नरेश एंटियोकस के द्वारा डायमेकस को बिंदुसार के दरबार में भेजा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 57 में कह रहा है कि अशोक के धर्म का वर्णन किन अभिलेख में मिलता है। 57 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दूसरे और सातवें अभिलेख में धर्म का वर्णन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 58 में कह रहा है कि ताम्रलिपि भारत के किस तट पर स्थित महत्वपूर्ण बंदरगाह है। 58 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह पूर्वी तट पर ताम्रलिपि प्रमुख बंदरगाह था जिसका व्याप-, जिसके व्यापार के लिए उपयोग होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 59 में कह रहा है कि मौर्योत्तर काल में आने वाले विदेशी का आगमन क्रमानुसार निम्न है। 59 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पहले इंडो ग्रीक, उसके बाद शक, उसके बाद पल्लव, उसके बाद आपको कुषाण, यानी कि 59 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। 60 नंबर में कह रहा है कि प्राचीन भारत में नियमित रूप से सोने के सिक्के किसने चलाए। 60 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कुषाण। कुषाणों ने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलवाए। ने-, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 61 में कह रहा है कि समुद्रगुप्त को निम्न में से कौन सी उपाधि नहीं प्राप्त थी। 61 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि क्रमादित्य की उपाधि जो थी यह आपको स्कंदगुप्त को कहा गया है क्रमादित्य। आपको जो दिया हुआ समुद्रगुप्त, यह आपका ऑप्शन डी गलत हो जाएगा। उनको व्याघ्र पराक्रम, अप-, अप्रतिरथ और आपको भारत का नेपोलियन के नाम से समुद्रगुप्त को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 62 में आपको सूची 1 को सूची 2 से मिलान करना है। अभिलेख दिया हुआ है और उससे संबंधित व्यक्ति दिया हुआ है।
आपको 62 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मंदसौर अभिलेख जो है आपका यशोधर्मन संबंधित है उनसे। उसके बाद भीतरी स्तंभ लेख से स्कंदगुप्त, एरन अभिलेख से भानुगुप्त और बिलसठ स्तंभ लेख से आपको कुमारगुप्त, यानी कि 62 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं question number 63, Hindustan Socialist Republican Association की स्थापना कब हुई थी? 63 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1928 में हुई थी। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना आपको चंद्रशेखर आजाद के नेतृत्व में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 64, किस गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया? चौंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्रथम और तृतीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था। और प्रथम गोलमेज सम्मेलन जो हुआ था वो 12 नवंबर 1930 से उन्नीस, 19 जनवरी 1931 तक आपको चला था। और, और द्वितीय जो था वह 7 सितंबर 1930 से 4 दिसंबर 1931 को द्वितीय और तृतीय गोलमेज सम्मेलन 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 के बीच आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 65 में कह रहा है कि कांग्रेस की 1907 में हुए सूरत अधिवेशन की अध्यक्ष थे। पैंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि रास बिहारी घोष जो थे आपको कांग्रेस के सूरत अधिवेशन के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 66 में कह रहा है कि लॉर्ड कर्जन के समय भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब पारित किया गया? छियासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1904 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 67 में कह रहा है कि घेर की नीति या सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति का जनक माना जाता है। घेरे की नीति या सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति का जनक माना जाता है। 67 का राइट आंसर हो जाएगा option number C Warren Hastings को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 68 में कह रहा है कि 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बंगाल में कहाँ जातीय सरकार का गठन किया गया था? 68 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तामलुक में। बंगाल के मिदनापुर जिले के तामलुक नामक स्थान पर 17 दिसंबर 1942 को जातीय सरकार का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 69 इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना की थी। 69 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस और एस एस श्रीनिवास अयंगर, यानी कि तीनों इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 70 में कह रहा है कि भगत सिंह बटुकेश्वर दत्त ने केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका था। 70 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 8 अप्रैल 1929 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 71 में आपको कह रहा है कि कांग्रेस के मंच से पहली बार वंदे मातरम का गान अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता अधिवेशन के दौरान गाया गया। कांग्रेस के इस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। 71 का राइट आंसर हो जाएगा option number C R M Sayani. Next question देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 72 में आपको कह रहा है कि देसी रियासतों के प्रति अधीनस्थ पार्थक्य की नीति किस वायसराय ने अपनाई थी? 72 का राइट आंसर हो जाएगा option number B Lord Hastings. देसी रियासतों के प्रति लॉर्ड हेस्टिंग ने अधीनस्थ पार्थक्य की नीति अपनाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 73 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने सेवा सदन की स्थापना की थी? 77 का, 73 का राइट आंसर, माफ कीजिएगा, 73 का राइट आंसर हो जाएगा option number D Behramji M Malabari ने सेवा सदन की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 74 में आपको कह रहा है कि सहायक संधि स्वीकार करने वाला पहला राज्य था। 74 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हैदराबाद। सहायक संधि स्वीकार करने वाला पहला राज्य हैदराबाद था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 75 में कह रहा है कि चाइना मैन शब्द का संबंध किस खेल से है? 75 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह क्रिकेट से संबंधित है और चाइना मैन आपको बॉलर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 76 कह रहा है कि जिंद अवेस्ता किस धर्म का धार्मिक ग्रंथ है? 76 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह पारसी धर्म का धार्मिक ग्रंथ है जेद अवेस्ता। और यहूदी धर्म का धार्मिक ग्रंथ तोरा है और ईसाई धर्म का धार्मिक ग्रंथ बाइबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 77 फीफा महिला विश्व कप फुटबॉल, फीफा महिला विश्व कप फुटबॉल 2019 का खिताब किस देश ने जीता? 77 का राइट आंसर हो जाएगा option number C America. Next question देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 78 में कह रहा है कि सर्वप्रथम जैव विविधता शब्द का प्रयोग किसने किया? 78 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ई ओ विल्सन के द्वारा सर्वप्रथम जैव विविधता शब्द का प्रयोग किया गया। नेक्स्ट देख लेते हैं। 79 में कह रहा है कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 में कहाँ आयोजित किया जाएगा? 79 का राइट आंसर हो जाएगा option number B England. England में आपको राष्ट्रमंडल खेल 2022 आयोजित किया जाएगा, जो इंग्लैंड के बर्मिंघम शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। और नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन आज का हो जाएगा कि हाल ही में किस राज्य में चेरी ब्लॉसम उत्सव मनाया गया? 80 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मेघालय में आपको चेरी ब्लॉसम उत्सव मनाया गया। तो दोस्तों यह प्रैक्टिस जो हम लेकर आए थे Bihar daroga Mains का प्रैक्टिस सेट नंबर 3 था। Bihar daroga Mains का प्रैक्टिस सेट नंबर 3, इससे पहले दो प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो हम लेकर आए थे यह आपको एडुटेरिया का वॉल्यूम 1 बुक से था। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं इसे सब्सक्राइब कर दें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक व्हाट्सएप टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप पूरा वीडियो को देखिएगा, क्योंकि जो क्वेश्चन इसमें दिया हुआ आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इससे पहले दोस्तों हम एडुटेरिया का वॉल्यूम 2 का प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं Bihar daroga Mains का। अगर आपने नहीं देखे हैं मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। और रहमान सर का भी आपको विद्यासागर पब्लिकेशन का Bihar daroga Mains का प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।